हमारा मेन टॉपिक है वो पेपर प्रेजेंटेशन, अटेम्प्टेशन और उसके बाद फिर उसकी चेकिंग के हवाले से है। और फिर ये भी हम जानेंगे कि उसके बाद बच्चा फेल क्यों होता है, ये कि पेपर कैसे चेक किए जाते हैं। जो कि समटाइम्स ऐसा होता है कि बच्चे अच्छी प्रिपरेशन तो कर जाते हैं घर से, लेकिन उनको पेपर अटेम्प्ट करने के बारे में अवेयरनेस नहीं होती। वो सिर्फ उस अवेयरनेस की कमी की वजह से अच्छी प्रिपरेशन होने के बावजूद इम्तिहान में फेल हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो उनको जब उनके हाथ में शीट आती है तो सबसे पहले बच्चों को क्या करना चाहिए, सबसे पहले जब शीट में लिखा होता है, जैसे लिखा होता है एग्जामिनेशन टू two thousand twenty two one जो भी है, सबसे पहले आपने वहां पर लिखा होता है कि एनुअल और सप्ली, आपने वहां पर एनुअल सप्ली लिखना है। टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है, वन है, टू है, तो उसका आपने आगे एनुअल या सप्ली लिखना है। अगर सप्ली का है, जैसे अभी पेपर हो रहे, होने जा रहे हैं सप्ली के, तो वहां पर आपने सप्ली लिखना है। जो एनुअल होंगे तो फिर एनुअल वाले एनुअल लिखेंगे। उसके बाद आपने वहां पर इंग्लिश में लिखा होता है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में भी बच्चे कंफ्यूज होते हैं, उन्हें पता नहीं होता सब्जेक्ट की जगह लिखना क्या है। तो सब्जेक्ट की जगह आपने पेपर का नाम लिखना होता है। अगर आपका इंग्लिश का पेपर है तो आपने इंग्लिश लिखना है, उर्दू है तो उर्दू है, पंजाबी, कोई भी पेपर जो होगा उसका नाम लिखना है। उसके बाद तो सबसे बड़ी जो अहम बात होती है वो ये होती है कि स्टूडेंट जो है वो बाज़गार वो अपना रोल नंबर और नाम लिखना भूल जाता है। ये चीजें बहुत जरूरी होती है। ये पाकिस्तान के जो इदारे हैं, बच्चा पढ़ तो बहुत अच्छा लेती हैं, लेकिन उनको पेपर ही नहीं अटेम्प्ट करना आता, उनको पता ही नहीं चलता रोल नंबर हमने फिगर में कहाँ पे लिखना है और वर्ड्स में कहाँ पे लिखना है। अब देखिए ना, हमारे बच्चे क्या करते हैं, वहां पर टाइम होता है शॉर्ट, क्वेश्चन होते हैं ज्यादा, और सबसे पहले जब बच्चों के हाथ में शीट आती है तो बच्चे क्या करते हैं, बच्चे लाइनें लगाने में अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। बिल्कुल सबसे पहले जो है आपने अपना टाइम वेस्ट नहीं करना। सबसे पहले आपने जब तक आप तक हाथ में पेपर नहीं आता, क्वेश्चन पेपर हाथ नहीं आता, तो उतनी देर में आपने शीट, शीट को ऐसे फोल्ड करना है दोनों तरफ से, लाइन नहीं लगानी। जैसे ही आपने शीट को फोल्ड किया उसके बाद फिर आपने क्या करना है, उसके बाद जब आपके पास क्वेश्चन पेपर आ गया तो आपने अच्छी तरह से उसको रीड करना है। आपने देखना है कि आपको सबसे अच्छा क्वेश्चन कौन सा आ रहा है, नंबर वन है, नंबर टू है, थ्री है। ये नहीं देखना कि आपने पहला क्वेश्चन ही लाजमी है
कि आपने पहले सबसे पहले पहला क्वेश्चन ही करना है, ये नहीं देखना। पांच क्वेश्चन है तो आपने देखना है पांचों क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन जो है जो सबसे अच्छा है वो कौन सा है। आपको जो सबसे अच्छा क्वेश्चन है वो आपने पहले अटेम्प्ट करना है। और उसके लिए भी देखें, आपने पूरा क्वेश्चन नहीं लिखना होता, आपने सिर्फ क्वेश्चन नंबर लिखना है। और उसके बाद अगर उसमें ए बी पार्ट्स हैं तो फिर ए पार्ट बी पार्ट। और उसके अलावा मजीद देखें, फर्ज किया जो बड़ी बड़ी मिस्टेक स्टूडेंट कर रहे होते हैं, बीए का जो पहला क्वेश्चन होता है मतलब पार्ट वन का पोइट्री के बारे से reference to context. Reference to context में तीन स्टैंजे होते हैं, तीन पॉइंटे होते हैं, दो प्ले के होते हैं, पांच स्टैंजे होते हैं, तीन करने होते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे जो है उसको रीड करते हैं और उनको दो की तो समझ आ रही होती है, तीसरे की समझ नहीं आ रही होती, तो वो क्या करते हैं, वो दो को कर लेते हैं, वो कहते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, तीसरा फिर एंड पे ले जाएंगे। अगर तीसरा एंड पे ले जाएंगे तो समझ ले वो जुज़ आपका लूज हो गया, बिल्कुल वो उसके मार्क्स नहीं मिल सकते। जब भी करना है क्वेश्चन पूरा तो पहले उसके जितने भी पार्ट हैं उसको पूरे पार्ट्स को कंप्लीट करना है, फिर आगे चलना। आप ले स्टूडेंट क्या करते हैं, वो बाकायदा तौर पर जो उनके क्वेश्चन पेपर पर पूरा सवाल लिखा होता है वो पूरा ही नोट करने बैठ जाते हैं और उसके बाद आकर वो कहते हैं कि सर हमें इतना टाइम ही नहीं मिला कि हम पूरा अपना पेपर अटेम्प्ट करते। अगर आप टाइम को ज़ाया करेंगे तो ज़ाहिर बात है क्वेश्चन पूरे अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। जब तक आप पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, ये ज़हन में रखें कि पासिंग मार्क्स लेना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो पासिंग मार्क्स लेने के लिए आपको पूरे पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। कोई खास ऐसी गलतियां जिनकी वजूहात पर जो पेपर चेक करने वाला होता है वो स्टूडेंट को फेल कर देता है। जी, इसमें यह होता है कि समटाइम बच्चे क्या करते हैं कि वो जो पेपर करते हैं, अब एक क्वेश्चन जो मैंने पहले बात की थी, एक क्वेश्चन के टू पार्ट है, अब एक पार्ट तो उसको क्लियर हो रहा है, दूसरा पार्ट क्लियर नहीं हो रहा, तो वो कहता है जी मैं एक पार्ट कर लेता हूँ, दूसरा मैं जब मेरे ज़हन में आएगा मैं कर लूंगा, वो छोड़ता है, फिर अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाता है। तो जो एग्जामिनर होता है उसने देखना है क्वेश्चन नंबर वन है टू है, अब देखना है कि उसका दूसरा पार्ट उसने किया कम कि नहीं किया। अगर उसने देखा नहीं है, साथ में जुड़ा हुआ फर्स्ट पार्ट के, तो फिर उसने उसको कैंसिल कर देना, ये ज़हन में रखने उसके नंबर नहीं मिलेंगे और ये नेगेटिव पॉइंट जाता है बच्चों के। काफी स्टूडेंट्स का यही कहना होता है सर कि एट the time हम वर्ड्स भूल जाते हैं, लेकिन बाद
में जब हमें याद आता है या पूरा सेंटेंस याद आता है तो हम उस पर पूरा लाइन लगा देते हैं या छोटा छोटा क्रॉस लगा देते हैं। सर क्या ये छोटे क्रॉस लगाने से भी एग्जामिनर नंबर काट लेता है? जी बिल्कुल करता है। एग्जामिनर किसी भी सूरत में कटिंग को बर्दाश्त नहीं करेगा। जब आप कटिंग करेंगे तो समझ लें आप कटिंग करने के साथ साथ अपने मार्क्स को नेगेटिव में लेके आ रहे हैं, तो किसी भी हाल में कटिंग नहीं करनी। अच्छा, दूसरी बात क्या होती है, अगर देखें जिस तरह हम कहते हैं आप कोई भी क्वेश्चन तैयार करके जाते हैं, अगर आपको उर्दू में कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप किसी भी जगह कंफ्यूज नहीं हो सकते, क्योंकि जिस तरह हम अक्सर कहते हैं कि मुख्तलिफ वेज में आप अपनी सेंस को क्लियर कर सकते हैं। अब एक राइटर कहता है जी दस और बीस, दस और दस बीस होते हैं, आपने रट्टा लगाया दस और दस बीस का, अगर वहां पर भूल के तो कंफ्यूज हो गए। अगर आपको पता है कि हमने सेंस क्लियर करनी है तो आप दस, आपने टोटल बनाना है बीस है, आप पंद्रह और पाँच भी बीस बना सकते हैं, आप बारह और आठ से बीस बना सकते हैं, आप उन्नीस और एक से भी बीस बना सकते हैं। मुख्तलिफ वे से आप टारगेट को अचीव कर सकते हैं। तो जो रट्टे वाला होता है उसके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही होता है कि जहां वो कंफ्यूज होता है वो मतलब ये होता है कि उसे नहीं पता, वो जो भी रिजल्ट जेहन में आता है तो वो नहीं होता है। जब दो पेपर आपस में मिल जाते हैं, जब उनकी वर्डिंग सेम मिल रही होती है, तो क्या आप इसको चीटिंग में कंसीडर करेंगे? जी बिल्कुल, चीटिंग में ये चीज कंसीडर होती है। देखें, दो बच्चे जो हैं आगे पीछे बैठे हुए हैं, वो चीज जो आगे वाले बच्चे ने लिखी है, ठीक है, वही अगर पीछे वाला बच्चा लिखेगा तो ज़ाहिर बात है पीछे वाले की और आगे वाले की दोनों चीजें सेम होंगी। तो हमने तो ज़ाहिर बात है, हमें तो जहन में यही आएगा कि इस बच्चे ने उसकी नकल की है। अच्छा, एक बात और भी बड़ी कीमती बात है, वो जेब ये जेल में रखे, इसमें ये कहते हैं कि आगे वाले बच्चे को पीछे वाले को नकल नहीं करवानी चाहिए। अगर वो नकल कराएगा या आगे वाले को अगर पेपर जिसका पहले हाथ में आ गया, आगे वाले को जो नंबर मिल जाएंगे और पीछे वाला ज्यादा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, उसने कहना है कि इस बच्चे ने ना नकल की है उसकी। और सम टाइम ऐसे होता है कि नकल करवाने वाला फेल होता है और नकल करने वाला पास होता है, उसकी रीजन भी यही होती है। तो क्या जो पेपर चेक होते हैं, क्या ये तरतीब wise roll roll number wise check होते हैं कि रैंडमली इनको चेक किया जाता है? बेसिकली जो है ये तरतीब वाइज ही चेक होते हैं। अच्छा जी, ये जिस तरतीब से पेपर आ रहे होते हैं उसी तरतीब से रहते हैं। तो इसलिए लोग कहते हैं जब आप आगे
आपसे जो आगे बच्चा बैठा हुआ है, अगर पहले उसका पेपर चेक होगा फिर आपका, अगर दोनों के पेपर सेम होंगे तो ज़ाहिर बात है वो उसको पता चलेगा किसने नकल की है। हमारे टीचर्स को खास तवज्जो देनी चाहिए कि बच्चे को पेपर प्रेजेंट किस तरीके से करना चाहिए। जी बिल्कुल ज़रूरी है, ये चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। अगर टीचर इनके बारे में, इन चीज़ों के बारे में अपने स्टूडेंट को अवेयरनेस नहीं देंगे तो वहाँ पर ज़ाहिर बात है वो जो चीज़ उसको अटैम्प्ट करनी चाहिए वो नहीं कर पाएगा। तो जो जब वो एग्जामिनर के मेयार के मुताबिक पूरा नहीं उतरेगा तो एग्जामिनर उसको मार्क्स नहीं देगा उसलिए हमारे मुताबिक। अक्सर स्टूडेंट्स, बल्कि मोस्टली स्टूडेंट्स का तकरीबन यही होता है कि सर हम या तो या अपना रोल नंबर गलत लिखा है या हम अपना रोल नंबर भूल के लिखना, और उन्होंने पेपर भी दिया होता है, तो क्या उनका रिजल्ट फिर फेल कंसीडर्ड किया जाता है? ज़ाहिर बात है, ये मैंने पहले भी बात यही की थी अपने इस बात से पहले कि सबसे पहले जब आपको क्वेश्चन आंसर शीट मिलेगी तो आपने सबसे पहले क्या करना है, आपने एग्जामिनेशन जो भी है वो, फिर एनुअल या सप्ली, फिर आपने रोल नंबर, फिर आपने रोल नंबर इस तरतीब से चलना है। जब आप अपना रोल नंबर नहीं लिखेंगे तो ज़ाहिर बात है एग्जामिनर को कैसे पता चलेगा कि ये पेपर किसका है किसका नहीं है, तो आप तो बिल्कुल लावारिस हो जाएंगे।